Thank you doctor Gulshan. सत्र शुरू होने से पहले मैं प्रतिभागियों को बताना चाहूँगी कि आज के सेशन थोड़े सूचना परक ज्यादा हैं, हैंड्स ऑन इतना नहीं है। तो पहला जो सत्र है वो है ICT initiatives के बारे में, जो हम थोड़ा जल्दी करेंगे क्योंकि इंफॉर्मेटिव है। पीपीटी आपके साथ शेयर कर लेंगे। पीपीटी आप देखें, उस पर अगर आप लोगों के कोई सवाल होंगे तो वो सवाल आप हमसे चैट बॉक्स में या बीच में जब भी समय मिलेगा पूछ लें। मैं कोशिश करूँगी एक बार क्विकली रन थ्रू कर लें हम उस प्रेजेंटेशन को। और उसके बाद जो दूसरा इम्पोर्टेंट सेशन है वो है digital resources types and forms, क्या क्या डिफरेंट फॉर्म्स के डिजिटल रिसोर्सेज हैं। उसमें हम कोशिश करेंगे कि आपको uh, सूचना के साथ साथ एक्चुअल रिसोर्सेज भी देखने को मिले कि हम इंटरैक्टिव रिसोर्स की अगर बात कर रहे हैं तो वो क्या हैं, और अगर हम बात कर रहे हैं ग्राफिक्स की तो ग्राफिक रिसोर्सेज कैसे होते हैं, ए आर we are वाले रिसोर्सेज कैसे होते हैं। तो इन सब के बारे में हम सेकेंड सेशन में चर्चा करेंगे क्योंकि बहुत आ, कम समय है, हम थोड़ा शेड्यूल से पीछे चल रहे हैं। तो डायरेक्टली हम स्टार्ट करते हैं प्रेजेंटेशन से। डॉक्टर गुलशन मेरी प्रेजेंटेशन यहाँ पर प्रोजेक्ट करेंगे अपने स्क्रीन पे, जो उन्होंने कर ही दी है। तो डिजिटल एजुकेशन इन इंडिया, इसका क्या पूरा सिनेरियो है। तो यहाँ हम अगर एजुकेशनल सिनेरियो देखें तो भारत एक यूनिक देश है जिसमें पॉपुलेशन हमने चाइना से भी को भी पीछे छोड़ दिया है जब हम पॉपुलेशन की बात करते हैं। और इस पॉपुलेशन में टू थर्ड पॉपुलेशन जो है वो युवाओं की पॉपुलेशन है। 1.5 मिलियन विद्यालय हैं हमारे देश में, 8.5 मिलियन यानी कि करीब पिचासी लाख के आसपास टीचर्स हैं, और 260 मिलियन स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं हमारे देश में, और 17,000 से भी ऊपर टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं जिनमें कि टीचर एजुकेटर्स भी होंगे। तो इतने लोगों के लिए आ, हमें क्वालिटी एजुकेशन इम्पार्ट करना, एजुकेशन प्लस टीचर एजुकेशन, ये एक हमारे सामने चुनौतीपूर्ण कार्य है। और इसमें जो डिजिटल टेक्नोलॉजी है उसकी मदद से हम स्केल अप कर सकते हैं। जैसे कि अभी 300 प्रतिभागी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। अगर आप सीरियसली इन सेशंस को करते हैं तो हम 300 प्रतिभागियों को एक साथ प्रशिक्षित कर सकते हैं, जो कि फेस टू फेस मोड में संभव नहीं हो पाता है इतने सारे प्रतिभागियों को एक साथ एड्रेस करना। तो ये डिजिटल टेक्नोलॉजी की जो है।
एक वरदान है कि हम ऐसा कर सकते हैं। दूसरा है डाइवर्सिटी, एक चैलेंज है जो हमारे देश के सामने है। पॉपुलेशन तो है ही, डाइवर्सिटी भी एक चैलेंज है, क्योंकि ये जो पॉपुलेशन है, चाहे वो विद्यार्थियों की पॉपुलेशन हो या शिक्षकों की हो, वो डाइवर्स लोकेशंस पे हैं। और भारत अपने आप में एक विविधतापूर्ण देश है। यहाँ पंद्रह सौ से भी ज्यादा भाषाएं और बोलियां बोली जाती हैं। तो जब हम डिजिटल कंटेंट डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हमें इन भाषाओं और बोलियों को भी हम नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, खास तौर से प्राथमिक शिक्षा की जब हम बात करें, क्योंकि हर एजुकेशन पॉलिसी ने यही कहा है कि जो बा-, बालकों की प्राथमिक शिक्षा है वो मातृभाषा में होनी चाहिए। तो इसीलिए हमें मल्टीलिंगुअल एजुकेशन पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है और मल्टीपल भाषाओं में इन संसाधनों को मुहैया कराने की आवश्यकता है। इसके अलावा हम विभिन्न सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक समूहों से भी संबंध रखते हैं। भौगोलिक भी विविधताएं हमारे देश में पाई जाती हैं। तो वो लोकल स्पेसिफिक जो नुआंसेस हैं हमें वो भी बनाए रखने हैं, शिक्षा के माध्यम से भी हमें उन्हें एड्रेस करना है। तो ये एक अन्य चुनौती है जो हमारे सामने है। इसके अलावा जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एक डिजिटल डिवाइड भी ना केवल भारत में बल्कि ये विश्व व्यापक है। डिजिटल डिवाइड तो है ही। आ, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें हर प्रकार की प्रौद्योगिकी उपलब्ध है और ऐसे भी लोग हैं जिनके पास उस, उस तरीके से पूरी तरह से उपलब्ध नहीं है। तो इसमें भी विविधता है, तो जिससे कि एक डिजिटल डिवाइड, एक गैप क्रिएट होता है और इस गैप को भी हमें कैसे भरना है। प्रोफेसर बेहरा प्रज्ञाता गाइडलाइंस की बात कर रहे थे, तो उसमें different models of digital education है जिनको ध्यान में रखते हुए हम हर तरह की सुविधा वाले बच्चों के लिए तकनीक परक शिक्षा को सुनिश्चित कर सकते हैं। इसके अलावा इम्पार्टिंग इक्विटेबल क्वालिटी एजुकेशन और लाइफ लॉन्ग लर्निंग, ये भी एक महत्वपूर्ण जो गोल है हमारी शिक्षा का, जो शिक्षा नीति में भी बहुत प्रभावशाली तरीके से उस स्टैंड आउट करता है, वो है कि इक्विटेबल और क्वालिटी एजुकेशन, समता और समानता परक शिक्षा हमें मुहैया करानी है। और साथ ही साथ रूटेडनेस इन इंडियन कल्चर भी एक गोल है, उसका भी हमें ध्यान देना है। Next slide please.
यहाँ देखें use ICT uses in India, ये पॉलिसी डायरेक्शन है कि कैसे उन्नीस सौ बहत्तर में ईटी स्कीम की शुरुआत हुई थी और 1972 से ये यात्रा प्रारंभ की गई और अब हम जिस पड़ाव तो मैं नहीं कहूँगी, पड़ाव पे नहीं है क्योंकि निरंतर कार्य चल रहा है। 2020 से 2024 के बीच हम क्या-क्या कर पाए हैं, कहाँ तक पहुँचे हैं। शुरुआत ईटी स्कीम से हुई थी, फिर सैटेलाइट नेटवर्क का प्रयोग किया गया था, उसके बाद क्लास प्रोजेक्ट 84 में आया, फिर एनईपी 1986 और उसका प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 में, जिसमें भी तकनीक परक शिक्षा की बात की गई थी उस समय के तकनीकी सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए। इसी तरह से 2004 में एजुकेशन सैटेलाइट लॉन्च की गई और आईसीटी एट स्कूल स्कीम विद्यालयी शिक्षा के लिए और CAL project computer aided learning NMEICT national mission of education in ICT for higher education, ये 2004 में आया। इसके बाद आईसीटी एट स्कूल स्कीम को रिवाइज किया गया 2010 में और आईसीटी अवार्ड इंट्रोड्यूस किए गए और हमारे बीच आईसीटी अवार्डीज भी इस कार्यक्रम में उपस्थित हैं। फिर 2012 में आईसीटी पॉलिसी का एक ड्राफ्ट तैयार किया गया, मसौदा बना। 2013 में एनआरओईआर और आईसीटी करिकुलम, ये दो महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई। एनआरओईआर जैसे कि अभी दीक्षा एक रिपोजिटरी है, एनआरओईआर भी नेशनल रिपोजिटरी थी डिजिटल कंटेंट की, ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज की, और आईसीटी करिकुलम विद्यार्थियों और शिक्षकों में आईसीटी कॉम्पिटेंसीज को विकसित करने के लिए। 2015 में हम सभी जानते हैं डिजिटल इंडिया कैंपेन लॉन्च किया गया था सरकार के द्वारा और ई पाठशाला मोबाइल ऐप और वेबसाइट के रूप में NCERT द्वारा शुरुआत की गई थी इसकी, जिसमें कि डिजिटल संसाधन और पाठ्य पुस्तकें एक ऐप और पोर्टल में उपलब्ध थी और अभी भी है। ईपीजी पाठशाला हायर एजुकेशन के लिए स्टार्ट किया गया, जिसमें सारे पीजी कोर्सेज को मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज के मैस के रूप में कन्वर्ट करने की ये एक पहल थी हायर एजुकेशन में। फिर स्वयं मूक्स, मूक्स एक प्लेटफॉर्म है जो लॉन्च किया गया था 2017 में और जो पीजी ईपीजी पाठशाला के तहत जिन पीजी कोर्सेज का निर्माण ऑनलाइन माध्यम से करा गया था, वो इस स्वयं में मूक्स प्लेटफॉर्म के ऊपर इनको अपलोड किया गया और डिसेमिनेट किया गया। एनसीईआरटी और एनआईओएस ने यहाँ पर स्कूल मूक्स भी डाले, हालाँकि ये हायर एजुकेशन का प्लेटफॉर्म था, लेकिन स्कूल मूक्स को भी यहाँ पर एनसीईआरटी और एनआईओएस के माध्यम से यहाँ इन पर अपलोड किया और डिसेमिनेट किया गया। इसके अलावा स्वयं प्रभा एक अन्य इनिशिएटिव था जिसमें एनसीईआरटी ने ट्वेंटी फोर सेवन चैनल की शुरुआत की। और दूसरा जो महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट था वो था Diksha, digital infrastructure for knowledge sharing, जो एनसीईआरटी को मिला। इससे पहले ये जो प्रोजेक्ट था ये सीबीएसई के पास था। 2017 में ये एनसीईआरटी को हैंडओवर किया गया था दीक्षा। 2018 में अगर हम देखें तो ये सोचा गया, इससे पहले हम सभी ने सुना होगा सर्व शिक्षा अभियान और माध्यमिक शिक्षा अभियान, लेकिन अब ये आ, सोच बनी कि शिक्षा को हमें फ्रेगमेंट्स में नहीं देखना चाहिए, टुकड़ों में नहीं देखना चाहिए, बल्कि एक समग्र रूप में देखने की आवश्यकता है। और समग्र शिक्षा का जो विजन था वो 2018 में आया। पैरेलली हमें सभी जो शिक्षा के सेगमेंट्स हैं, लेवल हैं, स्तर हैं, उन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। इसके साथ ही 2018 में साइबर सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की गाइडलाइंस की भी आ, का निर्माण हुआ और उनको डिसेमिनेट किया गया। 2019 में निष्ठा एक इम्पोर्टेंट शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम था, national initiative for school heads and teachers holistic development, जिसमें एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए करीब 18 मॉड्यूल्स थे जो विद्यालय शिक्षा के सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों से संबंधित थे, जिसमें पेडागॉजी एक महत्वपूर्ण आयाम था। तो ये कैस्केड मोड में करा गया, लेकिन कैस्केड के जो कैस्केड था इफेक्ट उसको कम करके ताकि इंफॉर्मेशन लॉस नहीं हो, ये एक इनिशिएटिव शुरू किया गया। और साथ ही guidelines for development of e content का निर्माण भी इसी समय हुआ। और 2019 में जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पूरे विश्व को कोविड नाइन्टीन महामारी महामारी ने से ग्रस्त हो गया था पूरा विश्व, तो ये सत्रह लाख शिक्षकों, बयालीस लाख में से सत्रह लाख शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के बाद ये जो निष्ठा कार्यक्रम था इसको समाप्त करना पड़ा, रोकना पड़ा महामारी की वजह से। परंतु एनसीईआरटी के प्रयासों से दीक्षा पर के माध्यम से निष्ठा को लॉन्च किया गया और सारे बयालीस हजार टीचर्स को, प्रतिभागियों को प्रशिक्षित किया गया निष्ठा के 18 मॉड्यूल में।
दूसरा फिर 2020 जबकि नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन देश को समर्पित की गई, तब से लेकर जिस वर्ष में अभी हम हैं 2024 के बीच क्या प्रयास किए गए वो आप यहाँ इस टाइमलाइन में देख सकते हैं। 2020 में तो नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन ही देश को समर्पित की गई। फिर एनईटीएफ का एस्टेब्लिशमेंट किया गया, नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम, जिसकी अनुशंसा एनईपी 2020 में की गई है। दूसरे प्रज्ञाता गाइडलाइंस जिसकी मैंने बात की थी, क्योंकि महामारी ने पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले लिया था, तो प्रज्ञाता गाइडलाइन कैसे लिमिटेड टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट से और जो फुल टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट है उसके लिए अलग-अलग मॉडल्स क्या हैं ऑनलाइन एंड डिजिटल एजुकेशन के, इन गाइडलाइंस में भली भांति आप समझ सकते हैं। दूसरा पीएम ई विद्या एक इनिशिएटिव और एनडीएआर की शुरुआत की गई। पीएम ई विद्या एक अम्ब्रेला प्रोजेक्ट था जिसके तहत आज 200 टीवी चैनल जो देश को दिए गए हैं, लेकिन शुरुआत हुई थी एनसीईआरटी ने एक 24/7 चैनल 2017 में शुरुआत किया गया, शुरू किया था, और अब 2020 में महामारी के बाद बारह 24/7 चैनल शुरू किए गए, हर एक क्लास के लिए एक चैनल। तो ये कोविड के समय कार्य हुआ, जबकि पूरा देश एक हॉल्ट पे था एक तरह से सब कुछ, तो उस समय सीआईटी में 12 चैनल्स को चलाने का कार्य चल रहा था और ये भली भांति संपन्न भी किया गया। इसके अलावा एनडीएआर एक फ्रेमवर्क है, नेशनल डिजिटल एजुकेशन आर्किटेक्चर हम इसको कहते हैं। जितने भी डिजिटल एजुकेशन इनिशिएटिव है, चाहे वो राष्ट्रीय स्तर पर हो रहे हों या राजकीय स्तर पर हो रहे हों, उन सबको इन एनडीएआर फ्रेमवर्क के अनुसार होना चाहिए। तो ये उस विषय में एक फ्रेमवर्क है। इसके अलावा विद्या समीक्षा केंद्र एक अन्य इनिशिएटिव है जो इस बीच शुरू किया गया, जो कि डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि गैप्स कहाँ हैं, अगर देश में शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार नहीं हो पा रहा है तो जब तक हमारे पास डेटा नहीं होगा हमें उन गैप्स के बारे में जानकारी नहीं मिलेगी। तो ये हर राज्य, राज्यों में भी इनको स्थापित किया जा रहा है एनसीईआरटी के सहयोग से, और एनसीईआरटी में तो स्थापित किया ही गया है नेशनल विद्या समीक्षा केंद्र। सबसे पहले गुजरात में इसकी शुरुआत हुई थी। इसके अलावा NCF for school education foundational stage 2022 में आया और एनसीएफ फॉर स्कूल एजुकेशन 2023 में।
ये दो curriculum framework national education policy के हिसाब से थे। और draft national curriculum for teacher education भी 2024 में रेडी है। तो ये आ, सारे अब तक के प्रयास हैं और अभी नई पॉलिसी, नए करिकुलम फ्रेमवर्क के हिसाब से किताबों का कार्य, किताबें निर्माणाधीन हैं, चाहे वो डिजिटल फॉर्मेट में हो या फिजिकल फॉर्मेट में हो। तो क्लास वन टू थ्री और क्लास सिक्स की किताबें आ चुकी हैं जिनकी डिजिटल वर्जन भी उपलब्ध है। तो ये जो कार्य हैं वो हम इस टाइमलाइन में अपडेट भी कर लेंगे क्योंकि पुस्तकें भी आ चुकी हैं। अगला स्लाइड अगर हम देखें तो इसमें देखें कि एनईपी 2020 में क्या की initiatives रिकमेंड किए गए हैं। तो यहाँ अगर हम देखें तो शुरुआत करते हैं हम, आप अपना कर्सर ये ग्रीन वाले पे ले आए, ग्रीन जो षटकोण है यहाँ पे। या तो एनईपी 2020 डिजिटल रिपोजिटरी की भी बात करती है फॉर कंटेंट डिसेमिनेशन, और दीक्षा के रूप में ये हमारे पास उपलब्ध है और एनईपी 2020 में भी ऐसी रिपोजिटरी की अनुशंसा की गई है। फिर laying down standards for content, technology, pedagogy, हर चीज के लिए अगर हम ई कंटेंट की बात करते हैं तो एक स्टैंडर्ड ई कंटेंट कैसा होना चाहिए, अगर हम डिजिटल एजुकेशन की बात करते हैं तो उसके पैरामीटर का स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए। तो एनईपी 2020 में हर डिजिटल इनिशिएटिव के लिए स्टैंडर्ड स्टैब्लिश करने की बात भी करी गई है, मानक स्थापित करने की बात की गई है, चाहे वो कंटेंट डेवलपमेंट हो, पेडागॉजी हो, डिजिटल एजुकेशन हो या अन्य कोई इनिशिएटिव हो टेक्नोलॉजी रिलेटेड। फिर ब्लेंडेड लर्निंग अप्रोच की भी बात इसमें की गई है एनईपी 2020 में, ताकि किसी भी आपात स्थिति में और लर्निंग को रोचक बनाने के लिए भी हम ब्लेंडेड लर्निंग अप्रोच का प्रयोग कर सकें। इसी तरह से आईसीटी इनेबल्ड पेडागॉजी की बात करी गई है और डिजिटल क्रिएटर हम कैसे बन सकते हैं, ये बात भी एनईपी 2020 में है। फिर एड्रेसिंग दी डिजिटल डिवाइड, जो ग्रे बॉक्स है इसमें हम देखें, इसकी बात भी की गई है। अभी हमने चर्चा की थी डिजिटल डिवाइड के बारे में, और जिससे कि हम इक्विटी स्टैब्लिश कर सकें through the use of different medium. Repository एक मीडियम है, इसके अलावा 24/7 चैनल है, वो एक अलग माध्यम है। uh, इसके अलावा डिजिटल कंटेंट है, फिजिकल किताबें हैं, एनर्जाइज टेक्स्ट बुक्स, तो इस तरीके से रेडियो है, तो multi mode access to education सुनिश्चित किया गया। इसके अलावा डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग की बात भी एनईपी 2020 में हाईलाइट की गई है, जिससे लर्निंग आउटकम को इम्प्रूव करने में हमें मदद मिल सके। और इसके लिए हम एक स्टैंडर्डाइज्ड लर्निंग आउटकम फ्रेमवर्क पर विचार कर रहे हैं, जिससे इसके भी स्टैंडर्ड सुनिश्चित किए जा सके और यह भी सुनिश्चित किया जा सके कि देश भर में लर्निंग आउटकम का हम अचीवमेंट सुनिश्चित करें और उसका डेटा भी हमें रिसीव हो कि किस तरीके से सारे देश के विद्यार्थी लर्निंग आउटकम्स को अचीव कर रहे हैं। इसके अलावा दूसरे एरियाज हम देखें तो स्किल कोर्सेज हैं, multilingual learning, content for C W S N, e museum establish करने की बात भी एनईपी 2020 में की गई है। अगर हम अभी अगली स्लाइड पर चलें तो ये कुछ एरिया हैं जिस पर बल दिया गया है एनईपी 2020 में। टीचिंग लर्निंग एंड इवैल्यूएशन पे, रिमूविंग लैंग्वेज बैरियर्स पे, enhancing educational access, supporting teacher preparation and professional development through technology, increasing access for divyang student, उनकी हम कैसे मदद कर सकें, streamlining educational management and administration with the support of technology. इसके अलावा आगे अगर हम देखें तो ये कुछ डिजिटल एजुकेशन इनिशिएटिव हैं जो एनईपी 2020 की अनुशंसाओं को पूरा करते हैं, उन, उन, उनके तरफ एक कदम है। जैसे कि फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी के लिए ई जादुई पिटारा है, फिजिकल जादुई पिटारा भी है पर ई जादुई पिटारा भी उपलब्ध है। इसके अलावा दिव्यांग स्टूडेंट्स के लिए अर्ली डिटेक्शन करने के लिए डिसेबिलिटीज का एक प्रशस्त मोबाइल ऐप का निर्माण किया गया है। एनडीएआर राष्ट्रीय विद्या समीक्षा केंद्र, जिसकी हमने बात की डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग के लिए, वो एक पहल है। ई पाठशाला, ये 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी, लेकिन ये अभी भी चल रहा है इनिशिएटिव। फिर नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क निर्मित करने के लिए एक टेक प्लेटफॉर्म की शुरुआत की गई थी, ताकि पेपरलेस वर्क तो हम करें ही और एक बॉटम अप अप्रोच से नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क का निर्माण हो सके, जिसमें सभी टॉप अप नहीं हो कि एनसीईआरटी ने नेशनल लेवल पे बना लिया और फिर परक्यूलेट हो रहा है स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज में, बल्कि ये एक्सरसाइज नेशन वाइड एक एक्सरसाइज की गई जिसमें सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की भी प्रतिभागिता रही। टेक प्लेटफॉर्म के माध्यम से उनका विजन भी इस करिकुलम में आया, जिसको कि नेशनल लेवल के करिकुलम फ्रेमवर्क में रिफ्लेक्ट किया गया। इसके अलावा दीक्षा की अगर हम बात करें तो दीक्षा एक इनिशिएटिव है digital infrastructure for knowledge sharing, जो कि हाई क्वालिटी डिजिटल कंटेंट की एक रिपोजिटरी है जिसमें ई बुक्स भी हैं। इसके अलावा अपना चंद्रयान, जब चंद्रयान को लॉन्च किया गया तो देश भर के बच्चों को चंद्रयान के बारे में जानकारी देने के लिए ये एक पोर्टल बना जिसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज हैं बच्चों के लिए जो रोचक तरीके से चंद्रयान के बारे में या स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। पीएम ई विद्या इनिशिएटिव जो कि एक अम्ब्रेला इनिशिएटिव है और सारे digital education initiative PM e Vidya के तहत ही आते हैं, जिसमें दीक्षा और ये जितने भी इनिशिएटिव्स की बात कर रहे हैं वो हैं। साथ ही 200 टीवी चैनल का इम्प्लीमेंटेशन भी इसी के तहत है। निष्ठा की हमने अभी बात की ही है, national initiative for school heads and teachers holistic development. इसके अलावा एनईपी के हिसाब से वर्चुअल लैब्स स्थापित किए गए जो दीक्षा पर उपलब्ध हैं। मनोदर्पण एंड सहयोग, ये दो इनिशिएटिव हैं जो आ, आ, हमारी मेंटल हेल्थ को किस तरीके से हम ध्यान में रखें, आ, किस तरह से उसको एड्रेस करें, उस आ, बारे में है ये इनिशिएटिव। इसके अलावा है guidelines and orientation on cyber safety and security और स्वयं मूक्स ऑन स्वयं, एक बहुत छोटा पर्पल सर्कल है जिसमें हम सीपीडी बात करी गई है, सीपीडी और कोर्सेज ऑन दीक्षा, ये इनिशिएटिव भी निरंतर चल रहा है। तो इसके लिए गाइडलाइंस और अन्य प्रयास चल रहे हैं ताकि हम पेंडेमिक के समय तो एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट किया गया था कि कोर्सेज दीक्षा के माध्यम से डिसेमिनेट करें। अभी पैल पर्सनलाइज अडेप्टिव लर्निंग प्लेटफॉर्म और एक एलएमएस के बनाने की शुरुआत दीक्षा पर की गई है। ये मल्टी मोड एक्सेस के बारे में जो हम अभी बात कर ही गए कर ही रहे थे कि कैसे मल्टी मोड एक्सेस सुनिश्चित किया जा सके, तो इसमें हम देखेंगे टेलीविजन, रेडियो, दीक्षा जो कि एक पोर्टल है, दिव्यांगों के लिए special e content, online courses, virtual labs. तो इसके माध्यम से, केवल एक माध्यम से नहीं कि हम टीवी के माध्यम से या रेडियो के माध्यम से या पोर्टल के माध्यम से एजुकेशनल डिसेमिनेशन कर रहे हैं, बल्कि इन सारे मोड्स का प्रयोग करके, ताकि जिसके पास जो उपलब्ध है उसका उसके प्रयोग से अपनी शिक्षा को सुनिश्चित कर सकें। नेक्स्ट, यहाँ हम देखें जो 200 टीवी चैनल की मैं बात कर कर रही थी, ये 9 मार्च को 2024 को इनको लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट, ये है पीएम ई विद्या के जो मेजर अचीवमेंट, इसको हम देख लेंगे क्या क्या है, जिसमें देश भर में कार्यशाला के से लोगों को इनवाइट करके कार्यशालाएँ की गई कि कैसे इम्प्लीमेंट करना है इन 200 चैनल्स को, और उसके लिए एसओपी बनाया गया और किस तरीके से इनको सिमुलकास्ट भी किया जाए यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से। ये है। नेक्स्ट स्लाइड पे अगर हम जाएँ तो ये पीएम ई विद्या का फीडबैक मैकेनिज्म है ताकि लोगों के फीडबैक भी रिसीव किए जा सकें इन चैनल पे जो कंटेंट डिसेमिनेट हो रहा है उसके विषय में। तो एक मनोदर्पण इनिशिएटिव है, उसके माध्यम से हम कॉल रिसीव करते हैं। आईवीआरएस कॉल्स हैं जो कि in, instant voice response system है, जिसपे हम देख सकते हैं यहाँ की कितने कॉल रिसीव किए गए अभी तक। ईमेल एक अन्य मैकेनिज्म है और फीडबैक फॉर्म्स के माध्यम से भी फीडबैक रिसीव किया जाता है पीएम ई विद्या के चैनल्स के विषय में। नेक्स्ट, ये हम देखें कि दीक्षा के विषय में है जो कि एक रिपोजिटरी ऑफ डिजिटल कंटेंट है। इसको एक डिजिटल पब्लिक गुड जब जी ट्वेंटी के समय अनाउंस किया गया था कि दीक्षा एक डिजिटल पब्लिक गुड है और इसको हम ऑफर कर रहे हैं पूरे वर्ल्ड को ताकि जो इसके नुआंसेस हैं, इसकी खासियत है, उसका लाभ अन्य देश भी उठा सकें। नेक्स्ट, यहाँ हम देखेंगे कि दीक्षा को किस तरह से एक one nation one digital platform के रूप में इस, इसको देखा गया है, क्योंकि कन्वर्जेंस ऑफ एफर्ट भी जब हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं बहुत आवश्यक है। ये नहीं कि पैरेलली एक ही दिशा में सभी लोग प्रयास कर रहे हैं। तो ये एक one nation one digital platform है जिसमें एक ही जगह सारे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के डिजिटल किताबें, डिजिटल कंटेंट ये सब उपलब्ध है, लेकिन ये सेंट्रली कंट्रोल्ड नहीं है। हर राज्य, हर ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन इस पर एक टेनेंट है और जो अपने स्पेस को अपने तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए इसको हम एक बहुत ही डेमोक्रेटिक फेडरेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर दीक्षा को बोलते हैं। तो इसमें क्या-क्या उपलब्ध है, फीचर्स क्या हैं दीक्षा के? ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज यानी कि फ्री उपलब्ध हैं। दूसरे करिकुलम अलाइंड है ये कंटेंट, एनालिटिक्स भी इसमें मिलते हैं कि क्या कंटेंट किस तरीके से देखा जा रहा है, यूजर्स कंटेंट और मैट्रिक्स भी इस पर हम डैशबोर्ड पे देख सकते हैं। दूसरा मल्टीलिंगुअल सपोर्ट भी है। अभी दीक्षा पर सौ से अधिक भाषाएँ, भाषाओं में कंटेंट उपलब्ध है। ये कोलैबोरेटिव प्लेटफॉर्म भी है जिसमें विद्या दान इनिशिएटिव के माध्यम से कोई भी कंटेंट का दान कर सकते हैं और डायरेक्टली कंटेंट इस पर अपलोड कर सकते हैं, जो कि एक रिव्यू मैकेनिज्म से गुजरने के बाद ही उस कंटेंट को हम लाइव कर सकते हैं। फिर इसके ऑफलाइन एक्सेस पार्शियली उपलब्ध है और इस पे और हम कार्य कर रहे हैं, क्योंकि हर कंटेंट डाउनलोडेबल है।
एक बार हम कंटेंट डाउनलोड कर लेते हैं तो वो ऑफलाइन उसको हम एक्सेस कर सकते हैं। दूसरा, डिजिटल कंटेंट की वैरायटी जो दीक्षा पे है वो हम देखें, एनर्जाइज टेक्स्ट बुक्स हैं जो क्यूआर कोड से एनर्जाइज्ड हैं, असेसमेंट क्वेश्चंस हैं, इन्फोग्राफिक्स हैं, कोर्सेज हैं, गाइडलाइंस एंड हैंडबुक्स हैं, वीडियो जिसमें कि इंडियन साइन लैंग्वेज वीडियोस भी हैं, इंटर।